फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम Alfred Lord Tennyson की एक famous poem Idylls of the King के एक सेक्शन को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है The Passing of Arthur. ये बहुत ही फेमस सेक्शन है, बहुत ही फेमस poem है और बहुत सारे स्कूल्स और कॉलेजेस में ये प्रिस्क्राइब की जाती है। तो यहाँ पर हम इस सेक्शन को डिस्कस करेंगे। इस poem को सर बेडिवेयर के नज़रिए से बताया गया है, जो कि द राउंड टेबल के लास्ट सर्वाइवर थे। राउंड टेबल की शुरुआत की थी किंग आर्थर ने, उन्हीं के नाम पर इस poem का यहाँ पर टाइटल रखा गया है The Passing of Arthur. अब ये जो किंग आर्थर थे, इन्हें एक जंग लड़नी पड़ रही थी और इस जंग को उन्हें किसके खिलाफ लड़ना पड़ रहा था, तो अपनी किंगडम, अपने जो उनके सब्जेक्ट्स थे, जो उनकी प्रजा थी, उसके खिलाफ उन्हें ये जंग लड़नी पड़ रही थी। जिन लोगों ने उन्हें धोखा दिया था उनके खिलाफ लड़नी पड़ रही थी। और जो ये किंग आर्थर थे वो ये जंग लड़ना नहीं चाहते थे, बहुत दुखी थे। वो कह रहे थे कि मतलब एक राजा को अगर अपनी प्रजा पर हमला करना पड़े तो वो राजा किस काम का, लेकिन सच्चाई के लिए, अपनी जीत के लिए उन्हें ये लड़ाई लड़नी पड़ रही थी। और इस बारे में ये पूरी poem है, लंबी poem चलती है, किस तरह से ये जंग होती है और जंग में क्या होता है, किंग आर्थर की जीत हो जाती है। लेकिन इस जंग के दौरान, इस वॉर के दौरान क्या होता है, ये जो प्रिंस आर्थर हैं, किंग आर्थर हैं, इन्हें काफ़ी गहरी चोट लग जाती है और ये मॉर्टली वुंडेड हो जाते हैं। यानी हमें पता रहता है कि अब ये जो किंग आर्थर हैं ये नहीं बचेंगे, इनकी जान अब जाने वाली है। तो उस लास्ट समय पर, अपने अंतिम क्षण में क्या कुछ होता है, यहाँ की इस सेक्शन को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, Alfred Lord Tennyson एक ब्रिटिश पोएट थे। उनका जन्म हुआ था 6 अगस्त 1809 में और उनकी डेथ हुई थी 6 अक्टूबर 1892 में। साथ ही वो ग्रेट ब्रिटेन और आयरलैंड के पोएट लॉरेट भी रह चुके हैं और उनकी फेमस वर्क्स में क्लैरिबल, मैरिएना, यूलिसिस, टाइथोनस ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस poem को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। And slowly answered Arthur from the barge. और धीरे से किसने आंसर किया, तो किंग आर्थर ने। कहाँ से, तो बार्ज यानी बोट से। उस बोट से किंग आर्थर ने धीरे से जवाब दिया, the old order changeth yielding place to new. कि जो पुराना समय है, जो पुराना तरीका है, वो समय के साथ बदल जाता है और इसकी जगह कौन ले लेता है, तो जो नया समय है, जो नया रूल है, वो उसकी जगह ले लेता है। यानी टाइम जो है वो हर एक चीज़ को बदल देता है और यहाँ पर भी कुछ वैसा ही हो रहा है। जो पुराने नियम थे उन्हें बदल दिया गया है, अब उनकी जगह नए नियम आ चुके हैं।
And God fulfils himself in many ways. और जो भगवान हैं वो अपनी इच्छाओं को पूरा करते हैं कई तरीक़ों से। यानी ऐसा नहीं है कि गॉड ने अपने लिए कुछ प्लान बनाया है, कुछ सोच कर रखा है कि उन्हें ऐसा करना है और वो आप पर वेट कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। गॉड बहुत सारे प्लान्स रखते हैं, उन्हें पता है कि उन्हें क्या करना है, इसलिए हमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। जो भी चेंजेस हो रहे हैं वो सभी क्या हैं, गॉड के प्लान हैं। Lest one good custom should corrupt the world. और ऐसा क्यों किया जाता है? ताकि कोई एक सही कस्टम, एक सही आदत जो है वो पूरी दुनिया को करप्ट ना कर दे, उसे बर्बाद ना कर दे। यानी किसी इंसान की जो अच्छाई है वो अपनी अच्छाई में दूसरों के साथ कुछ बुरा नहीं करेगा, हो सकता है वो अन्याय भी सह लेगा। इस तरह से क्या हो, पूरी दुनिया बर्बाद ना होने लगे दूसरे लोगों के दबाव में आकर। इसीलिए गॉड क्या करते हैं, समय समय पर अपनी इच्छाओं को पूरा करते हैं, जो पुराने नियम पुराने नज़रिए होते हैं उन्हें बदलते रहते हैं। Comfort thyself what comfort is in me, यानी खुद को सांत्वना दो, खुद को आराम दो। आखिर मुझ में क्या सांत्वना देने लायक बात है? तुम मुझे देखकर क्यों परेशान हो रहे हो, मुझे शांत करने की क्यों कोशिश कर रहे हो? खुद को शांत करो, खुद को सांत्वना दो, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। I have lived my life and that which I have done may he within himself make pure. यानी मैंने अपनी ज़िंदगी जी ली है। I have lived my life, जो मुझे करना था, जैसी मुझे ज़िंदगी जीनी थी वो तो मैंने जी ली है। मुझे पता है कि मैं अब अपने डेथ बेड पर हूँ और जो भी मैंने अपनी ज़िंदगी में किया है, जो भी वो क्या हो, भगवान उसे प्योर बना दें। यानी मेरे जितने भी कर्म रहे हैं उन्हें आगे चलकर देखा जाए कि वो दुनिया की भलाई के लिए थे। मैंने जो कुछ भी किया वो दूसरों की अच्छाई के लिए किया, मेरा खुद का उसमें कोई लोभ नहीं था, कोई लालच नहीं थी। But thou if thou shouldst never see my face again pray for my soul. मगर तुम, अगर तुम दोबारा कभी मेरा ये चेहरा नहीं देखो, अगर तुम समझ जाओ कि मैं मर चुका हूँ, मैं अब कभी लौट कर नहीं आऊँगा, तो क्या करना, प्रे फॉर माय सोल, यानी मेरी आत्मा के लिए दुआ करना। दुआ करना कि मुझे आगे चलकर हेवन मिले, मेरी आत्मा को मुक्ति मिले। इस तरह की जो दुआएं मांगी जाती हैं वो मेरे लिए मांगना। मैं ज़िंदा हूँ इसके बारे में ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी अच्छी तरीके से जी है, लेकिन मरने के बाद मेरी आत्मा को मुक्ति मिले, मेरी आत्मा जो है वो खुश रहे, इसके लिए तुम प्रे करना। More things are wrought by prayer than this world dreams of. यानी इस दुनिया में कई चीज़ें ऐसी हैं जो क्या होती हैं, प्रेयर से, दूसरों की प्रार्थनाओं से पूरी होती हैं। और इस बारे में ये दुनिया सोच भी नहीं सकती है। लोगों को पता भी नहीं है कि अगर हम दुआ करें, प्रार्थना करें तो क्या होगा, वो चीज़ें पूरी हो जाएंगी। इस बारे में ये दुनिया सोच भी नहीं सकती है।
Wherefore let thy voice rise like a fountain for me night and day. इसलिए क्या करो, अपनी आवाज़ को, अपनी वॉइस को एक फाउंटेन की तरह, एक फव्वारे की तरह ऊपर उठने दो रात दिन। और तुम्हारी वॉइस किसके लिए गाएगी, किसके लिए दुआ करेगी? तो मेरी आत्मा के लिए, मेरी आत्मा के लिए रात दिन दुआ करो। For what are men better than sheep or goats. तो इंसान जो हैं वो भेड़ या बकरियों से बेहतर कैसे हैं? अगर that nourish a blind life within the brain, अगर वो एक कैसी ज़िंदगी जीते हैं तो बिल्कुल एक अंधे के समान ज़िंदगी जीते हैं। उनके पास दिमाग तो है लेकिन वो अपनी दिमाग को यूज़ नहीं करते हैं। तो उनकी ज़िंदगी कैसी है? बिल्कुल जानवरों की तरह है। जिस तरह जानवर अपनी ज़िंदगी एक ही तरीके से जीते हैं, बस घास खाते हैं, यूं ही घूमते फिरते हैं, कुछ भी लाइफ में इंटरेस्टिंग नहीं करते, कुछ अचीव नहीं करते, दूसरों की भलाई नहीं करते, इस तरह की ज़िंदगी जीने वाले जो ह्यूमंस हैं वो भी क्या हैं, वो भी इन जानवरों की ही तरह हैं, बिल्कुल useless. If knowing God they lift not hands of prayer both for themselves and those who call them friend. अगर ये लोग क्या करते हैं, ये जो ब्लाइंड लाइफ जीने वाले लोग हैं, ये क्या करते हैं, ये भगवान के बारे में जानते हैं, गॉड को जानते हैं, लेकिन गॉड से प्रेयर नहीं करते। गॉड से प्रेयर करने के लिए अपने हाथ नहीं उठाते हैं, ना भगवान से, गॉड से अपने लिए कुछ मांगते हैं, ना अपने फ्रेंड्स के लिए कुछ मांगते हैं। तो अगर आप ये जानते हैं कि गॉड हैं, आपकी केयर कर रहे हैं, और फिर भी आप गॉड से प्रे नहीं करते हैं, आप गॉड को जानबूझकर इग्नोर करते हैं, तो आप में और उन जानवरों में, उन कैटल में कोई अंतर नहीं है। For so the whole round earth is every way bound by gold chains about the feet of God. और ऐसा क्यों है? क्योंकि ये जो पूरी दुनिया है, ये जो राउंड अर्थ है, हमारी पृथ्वी है, ये क्या है? ये सोने की जंजीरों से, गोल्ड चेन से बंधी हुई है गॉड के फीट से। यानी भगवान जो चाहें, गॉड जो चाहें वो इस अर्थ के साथ कर सकते हैं। पूरी तरह ये जो अर्थ है वो गॉड के अंडर आती है, वो जैसे चाहें वैसे इस अर्थ पर चेंजेस ला सकते हैं। और फिर भी ह्यूमंस क्या करते हैं, वो जानबूझकर गॉड को इग्नोर करते हैं, गॉड की तरफ ध्यान नहीं देते, गॉड के सिखाए हुए वैल्यूज़ को मानते नहीं हैं। बट नाउ फेयरवेल, मगर अभी मुझे विदा करो। ये सारी प्रॉब्लम्स हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं, मगर मुझे विदा करो, मुझे अब यहाँ से जाना है। और ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि अब जो किंग आर्थर हैं उनके मरने का समय नज़दीक आ चुका है। इस तरह की बातें बताने के बाद उनकी डेथ हो जाती है आगे चलकर इस poem में। तो फ्रेंड्स, ये थी Alfred Lord Tennyson की poem The Passing of Arthur.
अर्थ पर जो ह्यूमंस की लाइफ चल रही है, जिस तरह से वो गॉड को इग्नोर कर रहे हैं, अपने क्राइम्स को बढ़ावा दिए जा रहे हैं, उस बारे में इस poem में काफ़ी कुछ डिस्कस किया गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट और शेयर करिए।